Welcome to WAP Institution, an international brand of software engineering education.
Hello students, जरा इस एप्लीकेशन फंक्शनैलिटी को ऑब्जर्व कीजिए। मैंने कहीं पे भी कोड में राइट नहीं किया है कि कौन सा कलर आएगा। यहाँ जो आप कलर चेंज होता हुआ देख रहे हो, ये डायनेमिकली ब्राउज़र खुद चेंज करके जनरेट करेगा और आपके सामने प्रस्तुत करेगा। और ऐसा नहीं pre defined colour, unlimited colour होगा। अगर आप ब्राउज़र को वन आवर के लिए भी खुला छोड़ दोगे फिर भी आपको हर बार अनलिमिटेड अलग अलग प्रकार के कलर्स देखने को मिलेंगे। इसकी कोडिंग मैं आपको Vue.js में करके बताऊंगा। वैसे अगर आप Vue.js नहीं जानते हो, सिर्फ जावास्क्रिप्ट जानते हो, फिर भी आप इसे अप्लाई कर पाओगे, क्योंकि भले ही Vue.js code को अप्लाई करे लेकिन बैकएंड में तो आपका जावास्क्रिप्ट ही चलेगा। वैसे ये Vue.js का चैप्टर 16 है। इसके पहले के वीडियो में और भी अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स को बनाकर दिखाए गए थे। अगर आप उनको पढ़ना चाहते हो तो प्लेलिस्ट में जाइए, यहाँ पे आपको Vue.js का सारा वीडियो दिख जाएगा। चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिए। इस फंक्शनैलिटी को बनाने के लिए आपको कलर के लॉजिक को समझना होगा। कोई भी कलर रेड, ग्रीन, ब्लू, ये तीन कलर से मिलके ही बनता है। तो फिजिकल वर्ल्ड में भी और डिजिटल वर्ल्ड दोनों में कलर्स ऐसे ही बनता है। जैसे देखिए ये रहा फोटोशॉप आर जी बी यानी कि रेड ग्रीन ब्लू। तो रेड का वैल्यू जीरो से लेकर 255 के बीच का होगा, ग्रीन का भी जीरो से 255 के बीच का और ब्लू का भी जीरो से 255 के बीच का। अगर आप इनमें थोड़ा सा भी चेंजेस करोगे तो देखिए आपको कलर अलग दिखेगा। जैसे रेड का वैल्यू 155 है और अगर मैं यहाँ पे ग्रीन का वैल्यू 255 कर दूँ यानी कि 25, तो देखिए कुछ ऐसा कलर जनरेट हुआ। वैसे ही अगर मैं ब्लू को चेंज करूँ तो देखिए कुछ ऐसा कलर जनरेट हो गया। तो यहाँ काम करने का लॉजिक क्या होगा सो देखिए, प्रति वन सेकेंड पे आपको अलग-अलग कलर दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे, प्रति वन सेकेंड पे रेड का वैल्यू चेंज करेंगे, ग्रीन का वैल्यू चेंज करेंगे और ब्लू का वैल्यू चेंज करेंगे। ऑटोमेटिक आपको अलग-अलग कलर्स देखने को मिलेंगे। तो यहाँ आ जाइए अपने सोर्स कोड में व्यू के शब्दों में कोड करने के लिए क्रिएट ऐप इंस्टेंस को कॉल करेंगे और इसके अंदर से माउंट फंक्शन को कॉल कर लेंगे। हमें कोडिंग किस में लागू करना है व्यू का वो डिफाइन कीजिए। मैंने डिफाइन कर दिया। व्यू से रिलेटेड कंटेंट वेब पेज के अंदर ही इस्तेमाल हो पाएगा। अब Vue.js की कोडिंग यहाँ पे करेंगे। पहले हमें कुछ प्रॉपर्टी को क्रिएट करना है, इसलिए डेटा मेथड को इस तरह से डिफाइन कीजिए और रिटर्न के माध्यम से कर्ली ब्रैकेट के अंदर सारे प्रॉपर्टी को डिक्लेयर करके रिटर्न कीजिए। देखिए पहला प्रॉपर्टी क्रिएट कर लेंगे रेड के नाम से, इसमें जीरो स्टोर करेंगे।
अगला प्रॉपर्टी क्रिएट कर लेंगे ग्रीन के नाम से, इसमें भी ज़ीरो स्टोर करेंगे और फिर अगला प्रॉपर्टी क्रिएट कर लेंगे ब्लू के नाम से, इसमें भी ज़ीरो स्टोर करेंगे। और एक और अगला प्रॉपर्टी क्रिएट कर लेंगे कलर के नाम से, इसको पहले से स्ट्रिंग के शब्दों में ऐसे एम्प्टी रखेंगे। देखिए ज़रा डेटा फंक्शन यहाँ पे बंद हुआ। इसके बाद हम फंक्शंस को बनाएंगे। तो vue.js में फंक्शंस को बनाने के लिए मेथड्स प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करते हैं और फिर इसके अंदर फंक्शन को क्रिएट करते हैं। जैसे मैंने कंट्रोल के नाम से फंक्शन क्रिएट किया, अब जो भी कोड करना है फंक्शन के अंदर वो यहाँ करेंगे। टेस्टिंग पर्पस के लिए अलर्ट को आप यहाँ पे डिफाइन कर दो। अगर आप रन करोगे तो रिजल्ट नहीं आएगा क्योंकि फंक्शन तब तक एग्जीक्यूट नहीं करेगा जब तक आप उसे कॉल ना करो। तो हमें कंट्रोल फंक्शन को कॉल करना है, इसीलिए जो वेब पेज वाला एलिमेंट होगा इसके अंदर ऐसे हम कंट्रोल नाम के फंक्शन को कॉल कर लेंगे। रन करके टेस्ट कीजिए, देखिए अलर्ट एग्जीक्यूट किया। हमें प्रति वन सेकेंड पे जीरो से लेके 255 के बीच में रैंडम नंबर को जनरेट करना है। तो गौर से देखिए, सेट इंटरवल फंक्शन को कॉल करेंगे। सेट इंटरवल फंक्शन के अंदर दो पैरामीटर, पहला आपका फंक्शन होगा। तो जावास्क्रिप्ट के शब्दों में, यानी कि नए जावास्क्रिप्ट के शब्दों में फंक्शन हम ऐसे बनाते हैं। आप यहाँ पे टाइमिंग डिफाइन कर दो 1000 मिली सेकेंड। इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ जो भी कोड आप राइट करोगे वो प्रति वन सेकेंड पे रिपीट होता रहेगा। ओके, तो हमें प्रति वन सेकेंड पे रैंडम नंबर को जनरेट करना है। तो जावास्क्रिप्ट में एक फंक्शन होता है मैथ डॉट रैंडम, आप इस फंक्शन को कॉल करो और यहाँ पे डिफाइन कर दो मल्टीप्लाई 255। तो जीरो से लेकर 255 के बीच में ये आपको रैंडम नंबर जनरेट करके देगा प्रति वन सेकेंड पे। ओके, लेकिन जो ये रैंडम नंबर जनरेट करेगा उसमें डिसिमल होगा, जैसे हो सकता है 12.5 हो, हो सकता है 14.5 हो। हमें डिसिमल नहीं चाहिए, हमें सिर्फ डिसिमल के बाएं साइड वाला नंबर चाहिए। तो उसके लिए मैथ डॉट फ्लोर का इस्तेमाल करेंगे और मैथ डॉट फ्लोर के अंदर आप इसे ऐसे रख दो। तो ऐसा करने से क्या होगा, जीरो से लेकर 255 के बीच का प्रति वन सेकेंड पे ये हमें रैंडम नंबर देगा। जैसे टेस्टिंग पर्पज़ के लिए आप एक काम करो, अलर्ट के अंदर इसे ऐसे रख दो, रन कीजिए, देखिए वन सेकेंड पे टेन आया, ठीक है, पहले वन सेकेंड पे टेन था, फिर अगले वन सेकेंड पे आया टू थर्टी, फिर अगले वन सेकेंड पे आया वन सेवेंटी सेवन। तो कहने का मतलब है कि जीरो से लेकर टू फिफ्टी फाइव के बीच में प्रति वन सेकेंड पे ये हमें अलग-अलग नंबर्स को प्रेजेंट करेगा। तो रेड के लिए अलग चाहिए, ग्रीन के लिए अलग चाहिए और ब्लू के लिए अलग चाहिए। तो देखिए मैंने रेड वाले प्रॉपर्टी को एक्सेस करके इसमें रेड का रैंडम नंबर जनरेट करके रखा। वैसे ही सेम कोड आप चलाइए ग्रीन के लिए। तो मैं यहाँ डिफाइन कर देता हूँ ऐसे ग्रीन, फिर इसके बाद सेम कोड चलाइए ब्लू के लिए। तो क्या होगा, प्रति वन सेकेंड पे रेड में अलग रैंडम नंबर जाएगा जीरो से 255 के बीच में, फिर ग्रीन में अलग नंबर जाएगा जीरो से 255 के बीच में और ब्लू में अलग रैंडम नंबर जाएगा जीरो से 255 के बीच में। यही कलर आपको बॉडी में सेट करना है, इसीलिए डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी को सेलेक्ट कीजिए और इसमें स्टाइल प्रॉपर्टी को पास कीजिए। यहाँ पे बैकग्राउंड कलर प्रॉपर्टी को आप पास करोगे तो बैकग्राउंड कलर प्रॉपर्टी के माध्यम से आप कलर दे सकते हो। हमें आरजीबी के फॉर्म में कलर देना है, गौर से देखिए ज़रा। तो यहाँ स्ट्रिंग के शब्दों में आरजीबी के फॉर्म में कलर्स को डिफाइन करेंगे। तो यहाँ देते हैं रेड का वैल्यू, यहाँ देते हैं ग्रीन का वैल्यू और यहाँ देते हैं ब्लू का वैल्यू। तो यहाँ प्री डिफाइंड नहीं देना है आपको। रेड का जो वैल्यू इसमें आएगा वो यहाँ आएगा, ग्रीन का वैल्यू जो इसमें आएगा वो यहाँ आएगा और ब्लू का वैल्यू जो इसमें आएगा वो यहाँ आएगा। ओके, तो यहाँ देखिए गौर से, यहाँ पे आप एक्सेस कर लो दिस डॉट रेड को, यहाँ पे आप दिस डॉट ग्रीन को एक्सेस कर लो और यहाँ पे आप दिस डॉट ब्लू को एक्सेस कर लो। तो यही दिस रेड, दिस ग्रीन और दिस ब्लू को हमने यहाँ पे एक्सेस किया। लेकिन देखिए गौर से, स्ट्रिंग के अंदर आपका प्रॉपर्टी या वेरिएबल नहीं होगा, तो हमें यहाँ पे कंकैटिनेशन करना होगा। आरजीबी का जो पहला ब्रैकेट होगा उसको डुअल कोट से बंद करके एडिशन ऑपरेटर का सिंबल दीजिए। फिर देखिए रेड के बाद कंकैटिनेशन का सिंबल देंगे, यानी कि एडिशन ऑपरेटर का, और इसके बीच में कॉमा को रखेंगे ऐसे और फिर इधर से कंकैटिनेट कर देंगे। फिर यहाँ कंकैटिनेशन का सिंबल, कॉमा को ऐसे रखिए और फिर से यहाँ पे कंकैटिनेशन का सिंबल दीजिए। फिर यहाँ कंकैटिनेशन का सिंबल और इसको इधर से रखिए। तो क्या होगा, स्ट्रिंग के शब्दों में यहाँ पे ये आएगा, बीच में स्ट्रिंग के शब्दों में कॉमा आएगा और जहाँ रेड का वैल्यू चाहिए वहाँ इसकी वजह से रेड का वैल्यू जाएगा, जहाँ ग्रीन का वैल्यू चाहिए वहाँ इसकी वजह से ग्रीन का वैल्यू जाएगा और जहाँ ब्लू का वैल्यू चाहिए वहाँ इसकी वजह से ब्लू का वैल्यू जाएगा। और देखिए यही कलर जनरेट करके हम कहाँ सेट करते हैं, बॉडी के बैकग्राउंड में। तो डेफिनेटली हर बार वन सेकेंड पे आपके बॉडी का बैकग्राउंड कलर आपको चेंज होता हुआ दिखेगा। वैसे इस कलर प्रॉपर्टी की फ़िलहाल कोई आवश्यकता नहीं है, मुझे लगा था इसका इस्तेमाल होगा इसलिए मैंने डिफाइन किया था। ज़रा रन करके टेस्टिंग कीजिए, गौर से देखिए प्रति वन सेकेंड पे कलर चेंज हुआ। आप एकदम फास्ट चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पे टाइमिंग को कम कर दीजिए, जैसे मैंने डिफाइन कर दिया 100 मिली सेकेंड। तो देखिए 100 मिली सेकेंड पे कलर यहाँ पे चेंज होता हुआ आएगा। WAP Institute की software engineering ऑनलाइन क्लासेस चलती है, जहाँ पे आप वेबसाइट, एप्लीकेशन और मोबाइल के सॉफ्टवेयर्स को डेवलप करना सीखते हो।
बेहतर जानकारी के लिए इस पेज पे विजिट कीजिए या हमारे सेल्स टीम को कॉल कीजिए, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे देंगे। और अगर आप स्टूडेंट हो तो काफ़ी बेनिफिशियल है आपके लिए, क्योंकि ईजिली मंथली इंस्टॉलमेंट में आप इस कोर्स को कर पाओगे। एक छोटा से लेके बड़ा डेवलपर बनने तक की सारी जानकारी इस कोर्स में अवेलेबल है, इसीलिए इसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन ज़रूर प्राप्त करें। WAP Institute के वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।